Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है। मैं अवनीश कुमार। दोस्तों, महाराष्ट्र सरकार ने बोर्ड को लेटर भेजा है कि जुलाई में एग्जाम नहीं कराया जा सकता। जैसे आप सभी को पता है कि बोर्ड एग्जाम का डेट जो है 1 जुलाई से लेकर 15 जुलाई तक है। Neet exam 26 जुलाई को है और जेईई मेंस का एग्जाम 18 जुलाई से लेकर 23 जुलाई तक है। और अभी क्या सिचुएशन है महाराष्ट्र में आप सभी को पता है। तो चलिए फ्रेंड, आप सभी को डिटेल न्यूज बताता हूं। अगर आप सभी को Medical जेईई मेंस बोर्ड का किसी प्रकार का अपडेट चाहिए तो Smart Naukri चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं कि आप सभी को निश्चिंत रहना है, सिर्फ पढ़ाई पे आप फोकस करें। राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, एनटीए के डायरेक्टर हो या सीबीएसई बोर्ड के डायरेक्टर हो, वो सभी लगातार इन सभी परिस्थितियों को मॉनिटर लगातार कर रही है। परिस्थिति खराब हुई उसके बाद वो जरूर कुछ ना कुछ डिसीजन लेंगे, निष्कर्ष फाइनल निकालेंगे। आपको इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे कि सरकार हमारे बारे में नहीं सोचती है, तो बिल्कुल सोचती है और सरकार लगातार मॉनिटर कर रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसे आप सभी को पता है कि जुलाई में सबसे फर्स्ट एग्जाम स्टार्ट होगा, बोर्ड एग्जाम 10वीं और 12वीं से, उसके बाद जेईई मेंस और फिर Neet का एग्जाम होगा। महाराष्ट्र सरकार ने यहाँ पे सीबीएसई आईसीएसई को महाराष्ट्र सरकार का लेटर, जुलाई में 10वीं 12वीं की परीक्षाओं को नहीं मिलेगी अनुमति, क्योंकि अभी महाराष्ट्र में काफ़ी ज़्यादा पेशेंट बढ़ गए हैं और बढ़ रहे हैं। इसको लेकर महाराष्ट्र सरकार ने काफ़ी डरी हुई है महाराष्ट्र सरकार, और स्टूडेंट्स को लेकर रिस्क नहीं लेना चाहती है। तो फ्रेंड, यहाँ पे महाराष्ट्र सरकार ने दोनों बोर्ड को पत्र में कहा है कि राज्य सरकार में जुलाई में 10वीं 12वीं की परीक्षाएं आयोजित कराने की अनुमति नहीं देगी। इसलिए आग्रह है कि बोर्ड छात्रों को उनके इंटरनल एवेल्युएशन के आधार पर शेष परीक्षाओं के मार्क्स चढ़ाए जाए। यहाँ पे आगे लिखा है कि बुधवार को सरकार ने दोनों बोर्डों के प्रमुखों को पत्र लिखकर बताया कि राज्य में इस महामारी का संकट है, ऐसे में छात्रों को परीक्षा देने के लिए घर से परीक्षा केंद्र जाने में परेशानियां का सामना कर, करना पड़ सकता है। इसका मतलब है ऐसे हालत में परीक्षाएं कराना विभिन्न छात्रों की सेहत से खिलवाड़ हो सकता है। इसी को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार राज्य परीक्षाएं कराने की अनुमति नहीं देगी, क्योंकि अभी खतरा बहुत ज़्यादा है। और बिल्कुल सही स्टेप है MAHARASHTRA GOVERNMENT का। और अभी इसके बाद जेईई मेंस का भी है और Neet का भी है। आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि महाराष्ट्र में टोटल Neet एस्पिरेंट्स जो है टू लैक्स थर्टी थाउजेंड है। अब जुलाई में जब Neet और जेईई मेंस होगा उस समय क्या परिस्थिति रहता है, अब ये देखना है।
लेकिन फिर भी संकट कम नहीं है महाराष्ट्र में, और भी कुछ स्टेट्स हैं जहां पे बहुत ज़्यादा पेशेंट बढ़ गए हैं। आगे लिखा है कि सरकार ने बोर्डों को दो ऑप्शन दिए हैं। पहला, परीक्षाएं जुलाई में न कराकर बाद में कराई जाएं जब हालत सामान्य हो जाए, और दूसरा विकल्प यह है कि बोर्ड इन परीक्षाओं के मार्क्स बिना परीक्षा कराए ही छात्रों को इंटरनल असेसमेंट के आधार पर चढ़ा दे, मार्क्स दे दे। ये जो MAHARASHTRA GOVERNMENT का जो स्टेप लिया है बहुत सही स्टेप लिया है और मैं इस स्टेप को आ, मैं पॉजिटिव लेता हूं क्योंकि स्टूडेंट्स को भी देखना है। और अब आगे देखते हैं कि और जून, जून लास्ट तक क्या परिस्थितियां बनता है, उसके बाद और भी डिसीजन गवर्नमेंट ज़रूर लेगी। और मैं सभी स्टूडेंट्स को एक बात बोलूँगा कि आप निश्चिंत रहें। तो फ्रेंड ये न्यूज़ मैंने बता दिया। अब देखना है कि बोर्ड की तरफ से क्या आंसर भेजा जाता है राज्य सरकार को। जो भी अपडेट्स आएगा आप, आप सभी को मैं ज़रूर बताऊंगा और लगातार मैं अपडेट्स करता रहता हूं इसके रिगार्डिंग। और आप सभी को कनेक्ट रहें, आप सभी चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जरूर करें। Thanks for watching video.